नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है govt employees welfare की नई और फ्रेश वीडियो में। पुरानी पेंशन बहाली पर हाई कोर्ट का जबरदस्त फैसला, 10 दिन में मांगा जवाब। Latest breaking news today. जी हाँ दोस्तों, इससे पहले सभी सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों की न्यूज़ से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में जो घंटे का बटन है उसे भी दबा दें ताकि आपको मिलती रहे हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। दोस्तों जैसा कि दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, 8 फरवरी 2019 को ये लेटेस्ट न्यूज़ जारी की गई है। नई पेंशन स्कीम अच्छी है तो एमपी एमएलए पर क्यों नहीं लागू करते इलाहाबाद हाईकोर्ट। जी हाँ दोस्तों, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कर्मचारी नेताओं को अपनी शिकायत और पेंशन स्कीम की खामियों को 10 दिन में ब्यौरे के साथ पेश करने का निर्देश दिया है और प्रदेश सरकार को इस पर विचार कर 25 फरवरी तक हल्फनामा देने को कहा है। जी हाँ दोस्तों, पुरानी पेंशन की बहाली की मांग करने वाले सरकारी कर्मचारियों की हड़ताल के मामले में सरकार के रवैये की इलाहाबाद हाईकोर्ट ने तीखी आलोचना की है। हाईकोर्ट ने कहा है कि नई पेंशन स्कीम इतनी ही अच्छी है तो एमपी एमएलए पर लागू क्यों नहीं करते हो। तो दोस्तों अगर आप भी हाईकोर्ट के इस फैसले से सहमत हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो दोस्तों देखते हैं कितने लाइक आते हैं, हमारे सरकारी कर्मचारी कितने जागरूक हैं पुरानी पेंशन बहाली कराने के संदर्भ में। जस्टिस सुधीर अग्रवाल और जस्टिस राजेंद्र कुमार की खंडपीठ ने पूछा कि बिना कर्मचारी की सहमति के सरकार उनका अंशदान शहर में कैसे लगा सकती है? क्या सरकार असंतुष्ट कर्मचारियों से काम ले सकती है? कोर्ट ने कहा कि सरकार लूट खपोट वाली करोड़ों की योजनाएं लागू करने में नहीं हिचकिचाती और उसे 30 से 35 साल की सेवा के बाद सरकारी कर्मचारियों को पेंशन देने में दिक्कत हो रही है। कोर्ट ने पूछा, सरकार को क्या कर्मचारियों को न्यूनतम पेंशन देने का आश्वासन नहीं देना चाहिए? कोर्ट ने कहा कि कर्मचारियों की हड़ताल से सरकार का नहीं लोगों का नुकसान होता है। तो दोस्तों कोर्ट ने सरकारी नेताओं को अपनी शिकायत और पेंशन स्कीम की खामियों को 10 दिन में ब्यौरे के साथ पेश करने का निर्देश दिया है और सरकार को इस पर विचार कर 25 फरवरी तक हल्फनामा देने को कहा है। तो दोस्तों ये थी बड़ी खबर हाई कोर्ट की टिप्पणी पुरानी पेंशन बहाली के संदर्भ में। उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी जरूर आपके लिए यूजफुल रही होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों मित्रों के साथ में शेयर करें। इसी के साथ जय हिंद जय भारत। आपका दिन बहुत ज़्यादा शुभ रहे।